नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट मैं हूँ अभिसेक मिस्रा जन अधिकार पार्टी के रास्टिये अध्यक्ष और पूर्वसांसत पपु यादव ने अपने पांच महीने की पेंसन सीम राहत कोस में दे दी है पपु यादव ने ये सकरात्मक पहल की है बहतरीन पहल की है और ऐसे तमाम लोग हैं आम और खास जो सीम राहत कोस में प्रधान मंतरी राहत कोस में अपनी छमता के नुसार रासी दे रहे हैं ताकि क्रोना पिरतों की मदद हो सके लोगडाउन में जो लोग फसे हैं उनकी मद आसान हैं लोगों के सामने स्वास्त से लेकर रोजगार तक की समस्या है ऐसे में सभी लोगों को मिलकर करोना से लड़ने के लिए आर्थिक मदद करनी चाहिए पपु यादव ने बिहार सरकार से याकरभ भी किया है कि दूसरे राज्यों से जो लोग बिहारी बिहार आ रह यानि बिहार के बाहर के लोग जो दुसरे प्रदेशों में काम करते हैं और लोगडाउन के दोरान बिहार आ रहे हैं उनके बारे में पपू यादो ने डिमांड की है कि उनको जो आइसलेशन में रखा जा रहा है कुरेंटाइन में रखा जा रहा है 13-14 दिनों के लिए उनको वहाँ न रखा जाए उनकी प्रोपर जाच हो और उसके बाद उनको अपने घर जाने दिया जाए तो बड़ी मांग कर दी है पपू यादो ने और लगातार के दोरान मदद कर भी रहे हैं लोगों को जो लोग बिहार आ रहे हैं पैदल उनकी भी मदद कर रहे हैं पपू यादो और अब उन्होंने पांच महिने की पेंसन दी है सरकार से मांग की है कि जो लोग बिहार से बाहर से दुसरे प्रदेशों से बिहार आ रहे हैं अपने घर जाने के लिए उनको घर जाने दिया जाए लेकिन उनकी जाच की जाए उनको सीमा पर न रोका जाए उनको कुरंटाइन में न रखा जाए अगर वे लोग पुरी तरह स्वस्थ हैं तो उनको अपने गाउं जाने की जाज़त मिले उनको अपने घर जाने की जाज़ कि अटेवादी है।